So, hey what's up everyone, welcome back to another brand new video and आज की वीडियो IBIS Paint Text Basic Tutorial का Part 2 होने वाल है and आज की इस वीडियो में हम irregular objects को select करना सीखने वाल है I mean आप जब भी कोई graphic design बनाते हो, for example thumbnail तो उसमें आपको gun या फिक character को select करके उसका cutout बनाना पड़ता है So, हम आज वही करना सीखने वाले इन IBIS Paint Texts बागी अगर आपको IBIS Paint के basics नहीं आते तो आप हमारी last video देख लेना जिससे आपको IBIS यूज़ करना और भी easy लगेगा But before continuing this video, I want to thank each and everyone जिनोंने हमें आज तक support किया and आज हमने 7,000 subscribers का milestone अचीव किया है hopes feature में भी आप ऐसी support करते रहोगे So, अब चलिए चलते है phone के screen पर and मैं आपको सब कुछ A to Z explain कर देता हूँ So, guys, पहले तो आपको IBIS Paint Texts application को open कर लेना है फिर आपको जाना है my gallery के under यहाँ पर आपको plus के icon पर click करके अपना कोई भी canvas बना लेना है जितने size का like आपको जो भी graphic design बनाना है उतना का canvas बना लो फिर आपको layers पर click करना है import picture पर click करके यार अपना कोई भी screenshot इंपोर्ट कर लो या फिर कोई भी background इंपोर्ट कर लो जिसका वो cutout बनाना है in my case यार मैंने यहाँ पर एक कुछ इस तरह का background इंपोर्ट किया है आप जाओ तो कुछ भी इंपोर्ट कर लो and import करने के आपको क्या करना है मैं आप चलिया को बता देता हूं आपको यहाँ पर पहले अपने brush पर जाना है like brush की settings पर जाना है and make sure कि आपका first वाला brush selected हो dip pen soft ठीके and जो thickness है नीचे thickness रहती है ना thickness thickness को आपको कर देना 6 pixels ठीक है 6 pixels thickness कर देना opacity 100% and brush number 1 वाला आप यह screenshot लेकर देख लो कुछ भी गलत brush select करोगी तो यार फिर आपको खुद को problem होगी फिर इसको off कर दो फिर आपको ना उपर एक ऐसा option मिलता है finger tip का कुछ यह वाला finger tip पर क्लिक करना है फिर आपको यहां पर एक stabilizer मिलता है उसको 10 कर दो फिर आपको फोर्स फिर नहीं करना है नहीं तो फिर आपको problem आज सकती है आपको नीचे method मिलता है method दो तरीकी के होता है एक है real time एक होता है after real time मतलब कि आप जब जब select करोगे तब तब वह होता जाएगा after मतलब कि आपने जब कर दिये उसके बाद select होगा so after वाले यार थोड़ से लोगों को थोड़ सा annoying लग सकता है तो वह आप खुड try करके देख लेना मेरे हिसाफ से मेरे को तो रियल टाइम ज्यादा पसंद है तो इसलिए मैं रियल टाइम यूज करूँगा इसके नीचे आपको एक ड्राइंग टूल मिलता है ड्राइंग टूल यहाँ पर आपको कुछ 7 मिल जाते है इन टोटल आपको यहाँ पर second line वाले थर्ड वाले को सिलेक करने second line वी थर्ड वाले आता है बेजर कर आग किसी भी टूल पर होल्ड करके उसका नाम पर सकते हो तो इस तरह से आपको यह वाला बेजर करना है और बेजर करना है बस सिलेक करके छोड़ दो बाकी लियर पर जाओ एक एमटी ले ले लो अपने बैग बठाना है ठीक है अब वो डॉट के आगे जस्ट कुछ एक और बठाना है एंड हां इसका जो कलर है ना बरस का वह कुछ ऐसा रख लो परपल वगेरा जो भी बैग्रांड में ना हो तो बने परपल रख लिया अब आपको ने एक एंड पर बठाना है थोड़ा आगे जाके और एक डॉट बठाना है एंड जस्ट कंटीनिव दिस थिंग एंड आप ब्रस की सेटिंग्स को अपने हिसाब से चेंज कर लेना एंड देख़ए डॉट आपको बस अपने आउटलाइन पर बैठा दे जाना है जैसे कि हम पी एस सी में पॉलिगॉन टूल का यूज करके ड हो जाता है आपको फिर से स्लेक्ट करना पड़ता है यहां पर वैसा कुछ नहीं है अगर आप खाई से गलती से क्लिक कर देते हो यहां फिर आप फिर से आकर यहां पर यह चीस कंटीनिव कर सकते हैं उतने मैं से एंड आपका सेलेक्शन भी होते जाएगा ठीक है एंड अग सब कुछ अपने साब से करके देख लेना फिर बस आपको क्या करना है आपको ऐसे डॉट बठाते जाने बैठाते जाने अपने करेक्टर के दूसरे एंड तक पहुंच जाना है मतलब कि जहां भी आपको लाइक सेलेक्शन खतम करने अभी तो हैर हमने कुछ एक मिनट में इ करते जाना करते जाना एंड आपको यह जब भी हो जाएगा तब आपको मैं कुछ और बताऊंगा वह आप देख लेना तब तक मैं सेलेक्शन कर लेता हूं तो गईस यार दस मिनट बाद यार मेरा सेलेक्शन खतम हो गया और बेजर कव्ष जार मैंने एकदमी सअच सेलेक्शन बना लिया बढ़ स्टिल कहीं थोड़ सा रफ ली है तो आपको उसका ध्यान रखना है बाकर सेलेक्शन बनाने के बाद चली क्या करना है मैं आपको वह कर लेना है मैंने उल्लेडी बेजर कर को अटाकर द्राइंग टूल ऊफ कर दिया है तो यहां पर और चीज है जो कि मैं आपको बताना चाहता हूं बिफोर कंटीनिंग इस वीडियो देखो यहां पर एक चीज है कि देखो यहां पर बहुत से बंदया सोचेंगे यार बेजर कर फिचे का क्यों ना हम खुछ से अपने रफली ऐसे ड्रॉप करोगे ना उसमें दो प्राब्लम्स आगी प बहुत से बंदय बोलते हैं कि भाई वह खुद मैनुवली ड्रॉप करके बनाना प्रिफर करते हैं बटर कहीं पर ग्याप आ जाते हैं तो यार प्राब्लम आएगा सेकेंड लिए आप हाथ से कितना परफेक्टली ड्रॉप कर लोगे मेरे को यह बताओ ठीक है मतलब कि हाथ आप से आउटलेंड ड्रॉप करना थो भूश्किल हो जाएगा यह बिगनर्स के लिए वह प्रेफर बाकि वह सब के लिए अपना-पना मैटर है लेकिसको क्या पसंद है बाकि वन्सेयर देन विद्धे सिलेक्शन आपको क्या करने आपको ना अपने स्ट्रोक के लिए पर जाना है एंड मेके डुप्लिकेट लिए ठीक है डुप्लिकेट करके नीचे वाली को हाईड कर लो वह बैक अप के लिए हैं एंड हम बैकर प्लियर को हमको रखना चाहिए जिसे यह कभी प्रॉब्लम आ जाए तो हम उसका यूज कर सके बाकि नीचे तुमको और बाकिली पर्टल पर इस अपों क्लेक कर देना है फिर आपको यहाँ पर दो ऐसं मिलता है ऐक रहे दे बॉक्ति इक रहे जाए रहना चाहिए बाकि जो कलर यहाँ पर क्ल्र कोई यहा ii क्या श्रोब्स आक आर एक आहां मीचका ए्टिअश स्ट् Ich पर एगा वेक्स और यापने डिकॉर्नाइजेशन डिसेबल डखैब ग्याप रिकॉर्नाइज़सन अनेबल करें बहुत प्रव्लम आजाती है एक ग्रत उसमें डिसेबल करदो पड़ेगा इसको इसको स्कुट कर लो एक स्क्वाइर को फिर अब को करने स्लेक्ट ओपसिटी इस लेक्ट कर सकते हो आप तुमको जाने नीचे के लियर पर लाग के लियर पर छोई क्यों हमें एक क्ट्रक्टर का पीएंजी मिल चुका है इसको हम PNG कर देंगे अब चाहिए जो करना वो तुम कर सकते हो इसके साथ एंड तुमको एक अलग लेरे मिल जाती है अब क्या होता है कि बहुत से बंदे क्या करते कि अपलोड करना चाहते है बट यह पूरे के टाइम रिकॉर्ड नहीं कर सकते तो उनके लिए मेरे पास एक चीज है आपको अपने लाइक थम्निल को एक्जिट करना गैलेरी के अंदर आना है फिर आप उस प्रोचे को सिलेक करन होंगा अब तुमको ऐसा स्पीडाट फोन में सेव हो जाएगा ठीक है तो आप अच्छाने पूरे थम्निल बना सकते हैं फिर आप जो भी क्रेट करते हो बना सकते हो फिर बात मुस्का स्पीडाट सेफ करके कहीं भी अपलोड कर सकते हो यह एक बोनस टिप था चाहों तो ट मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइज